आपको विजेश संकल्प यात्रा में जोहां पर प्रदानवंती नरेंद्रमोदी संबात कर रहें सुनिए नौजवन अगले वाले गाउं में जाकर के जरा मेहनत करिए तैयारी करिए और आप चार-पांच गाउं का जिम्मा लेंगे यह जितने पीछे आज़ा हात उपर करके बताई जिम्मा लेंगे हाँ चाहबाद चलिए आप सब को बहुत-बहुत बदाई कि आप सभी को बहुत-बहुत धन्यवाद अब मैं आजर विए पजार मंतीजी से डिवेजन करता हूं कि हम सब कमार पिर्शन करेंगे ने मोदी की गारंटी वाली गाडी को लेकर जो उत्सा गाँ में देख रहा है, हिंदुस्तान के हर कौने में देख रहा है चाए उत्तर हो, दक्षिन हो, पूरभ हो, पस्चिम हो बहुत atan चोटा गाँ हो या बड़ा गाँ हो और और कुछ तो जान पर मैंने देखा है कि गाड़ी का रूट नहीं है फिर भी लोग गाउं वाले राते में आके खड़े हो जाते हैं और गाड़ी को खड़ी दे करके सारी जानकरिया लेते हैं तो यह अपने आप में अद्भूत है और अभी कुछ लाभार्थियों से जो मेरी पताने का आफसर मिला और यह अनुवव रेकॉर्ड भी हुए है और मैंने पिछले दस-पंदरा दिन में बीच-पिच में देखा भी है कि गाउं के लोगों की भावनाय क्या है योजनाय मिली है वो पक्ति पूरी मिली एक नहीं मिली है पूरी डीटेल हूं को पता है सारी आपके वीडियो देखता हूं मैं तो मुझे बहुत आनन्द होता है कि मेरे गाउं के लोग भी सरकारी योजनाय जो मिलती है उसको कैसे बखुमी उप्योग करते हैं अब देखिए किसी को पक्ता घर मिला है तो उसको लगता है कि मेरे जीवन की नई शुरुवात हो गई है किसी को नल से जल मिला है तो उसको लगता है कि इस तक तो हम पानी के लिए मुसिबत में जीते थे आज पानी हमारे गर पहुंच गया किसी को टॉइलेट मिला तो उसको लगता है इज्जद गर मिला है और हम तो पहले पुराने जमाने जो बड़े-बड़े रहिशी लोगो को कि गर में टॉइलेट होता था अब तो हमारे गर में टॉइलेट है तो सामाजी प्रतिष्ठा का भी पीशे मन गया है किसी को मुप्त इलाज मिला है किसी को मुप्त राशन मिला है किसी को गैस कनेक्शन मिला है किसी को बिजली कनेक्शन मिला है किसी का बैंक खाता खुला है किसी को PM किसान सम्मार निदी पहुंच रही है किसी को PM फसल बिमा का लाब मिला है किसी को PM स्वानिती योजना से सायता मिली है किसी को PM स्वामित्व योजना के जरिये प्रापर्टी कार्ड मिला है यानि मैं योजनाओं के नाम अगर बोलूँगा जब मैं देख रहा था हिंदुस्तान के हर कोने में चीजे पहुँची है देश बर के गाउं में करोडों परिवारों को हमारी सरकार की किसी न किसी योजना का जरू लाब मिला है और जब यह लाब मिलता है न तब एक विस्वास बढ़ता है और विस्वास एक छोटी लाब मिल गया जिंदगी जीने के एक नई ताकत आ जाती है और इसके लिए उन्हें किसी सरकारी दफ्तर में बार बार चक्कर लगाने की जरूरत ने पड़ी बिख मांगनी पर के जो मनस्तिती रहती थी वो गई सरकार ने लाबारतियों की पहचान की और फिर उन तक लाब पहुंचाने के लिए कदम उठाए तभी आज लोग कहते हैं कि मोदी की गारंटी यानि गारंटी पूरा होने की गारंटी मेरे परिवार जनो विख्षिद भारत संकल्प यात्रा ऐसे लोगों तक पहुंचने का बहुत बड़ा माध्यम बनी है जो अब तक सरकार की योजनाओं से नहीं जूड़ पाए इशे शुरू हुए अभी एक महिना भी नहीं हुआ है दो-तिन हपते ही हुए हैं लेकिन यह यात्रा 40,000 से जादा ग्राम पंचायत और कई शहरों तक पहुंच चुकी है यह बहुत बड़ी बात है कि इतने कम समय में अब तक सवा करोर से अधिक लोग मोदी की गारंटी वाली गाड़ी तक पहुंचे हैं का स्वागत किया है उसको समझने का प्रयास किया है उससे जूरने की कोसिस की है उसको सफल करने का काम किया लोग कि इस गारंटी वाली गाड़ी का अभार प्रगट्रूप से कर रहे हैं स्वागत कर रहे हैं और मुझे बताया गया है कि कई जगों पर कायरकम शुरू होने से पहले ही कई तरह की गतिविदिया पूरी की जा रही है यानि मैं देखता हूँ कि ऐसे एक कायरकम को जिसके साथ कोई बड़ा नेता नहीं है सिरफ भारत को आगे बढ़ाना है हमारे गाउं को आगे बढ़ाना है हमारे परिवार को आगे बढ़ाना है सरकारी योजनाओं का लाब लेकर के आगे बढ़ना है इतने से एक संकल्प के लिए ये गारंटी वाली गाड़ी पहुंचने से पहले गाउं वाले ने जो काम किया है वो जो जानकारिया मुझे मिली है बहुत वर जैसे कुछ गाउं में एक-एक सब्ता तक बड़ा के भियान में कुछ गाउं में बताया गया कि सुबह एक गंटा प्रभात फेरी कर रहें गाउं गाउं लोगे के जागरुती तुछ जगा पे स्कूलों में जो प्राशना सबाई होती है तो वहां जो जागरुत टीचर है उन्होंने विक्सित भारत क्या है आजादी के 100 साल स्कूल होंगे तब तक कैसे आगे बढ़ना है यह बच्चे तब 25-35 साल के हो जाएंगे तब उनका विशे कैसा होगा इन सारे विशों की स्कूल में चर्चाय कर रहे हैं आजकल आएसे जागरुत जो सिख्षक है वो भी लोगों को सिख्षित कर रहे हैं और स्कूल के बच् पत्ते पाउदे लेकर के कहीं सुखे पत्ते जोड़ करके बहुत बढ़िया रंगोलिया बनाई है अच्छे नारे लिखें लोगों ने कुछ कुलों के अंदर नारे लिखने की परदाएं हुई है मुझे बताया गया है कि कुछ गावों में तो गारंटी वाली गाड़ी आ ताकि पूरे गावों में गारंटी वाली गाड़ी का वाताउंड बन जाए यानि यहां जो लोगों का उमंग है और कुछ लोग मैंने सुना कि गावों के बहार तक जाते हैं गाड़ी आने वाली एं तो पुजा का सामान लेकर करके आरती लेकर के फूल लेकर के गाउं दर्वाइजे गाओं के बाहर जो पैड होता है नाका होता है या गेट होता है वहां तक गए और गाड़ी का स्वागत करते हुए अंदर तक ले गए नारे बोलते बोलते याने पूरे गाओं में जैसे उत्सव का वहां तवाताओं दरा जिया मुझे जानकर भी अच्छा सब बड़े बुजूर्ग समाज के सभी वर्क के लोग सबको स्वागत समीतियों में जुड़ा है और स्वागत समीतिय के लोग इसका स्वागत करने के लिए तेहरिया कर रही है जिम्मेदारिया संबाल रही है मोदी की गानेंटी की वाली जो गाड़ी आने वाली है ना इस मिसकी एक दुन पहले से गोश्टा हो रही है तो मैंने कोशेश किया है यह एक दो दिन क्या सबथे पहले बता दो में फनानी तारइक हो आएगा डिक लिक आपने तरीप्षा होते हैं इतना उफ्षा है तो पहले जगर पदा चलेगा तो ज़्यादा तैयारिया करेंगे और जिन गाउं में गाड़ी जाने वाली लिए अगल बगल के दो त्यार-5 किलोमेटर चोटे-चोटे कस्बे होते हैं उनको भी बुला सकते हैं स्कूल के बच्चों से लेकर बुजुरकों को भी इस योजना में सामिल किया जा रहा है और मैंने देखा उसमें सेलफी पॉइंट बनते हैं इतनी सेलफी लोग ले रहे हैं और गाउं के भी मात आएं बैने मोबाइल फॉन का उप्योग करना सेलफी लेना और यह सेलफी अप देश से कोने कोने में पहुंच रही हैं लोगों का उत्सा और ज्याजा बढ़ता जा रहा है ओडिशा में जगए जगए पारम पारी ट्राइबल डांच से नृत्य करते हैं लोग जो परंपराग्रत हमारे आदिवासी परिवारों में होता है इतना शामदान नृत्य हो रह सिहल के रामब्राय में कारकम के दर्वान स्थानिये लोगों ने कोप सुंदर सास्कृतिक कारकम किये नृत्य का अयोजन किया अंडामान और लक्षदिप्र दूर दूर कोई पूस्ता ने ऐसे हिलागे इतना बड़ा शांदार कारकम लोग कर रहे हैं और बड़ी खुपसर नहीं आ रहे हैं मुझे अभी बताए एक कारकम में अभी तो बुले आज पास के लोग इतनी बड़ी मात्रा में चोटा सा गाउं था लेकिन चार सौड़े चार जार लोग इखटे हो गए ऐसे अंगिनित उधारन रोज देखने को मिल रहे हैं वीडियो देखने को मिल रहा पूरा सोशल मीडिया भरा हुआ है मैं तो कहूंगा कि इन कमों की इनी तयारियों के जो कामों रहे हैं शायद मुझे तो पूर्य पता भी नहीं होगा इतनी विवीत नहीं लोगों ने की है इतनी उसमें नए रंग भर दी हैं नया उत्सा बर दी आए मुझे तो लगता है इसका एक बहुत बड़ी लिस्ट बनानी चाहिए ताकि गारंटी वाली गाड़ी जहां जहां पहुंचने वाली है उनको भी तैयरी करने के लिए काम आ जाए यह सारे सुजाव जो लोगों ने किया है वो अनुभा उनको भी काम आ जाए तो यह कि उसकी भी अगर एक लिस् पता नहीं है उनका आइडिया मिल जाएगा सात्यों सरकार की लगातार कोशिश है कि जब मोदी की गारंटी वाली गाड़ी पहुंचे तो गाउं का हर एक व्यक्ति उस गाड़ी तक जुरूर पहुंचना चाहिए और मेरे साथ प्लाल इतना है आप देखते रहें न्यूज सग्सों सुह मोशप लैर ऑम एक शी से यसका प् Lindsay